जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने चैनल स्टैंड BPSC में। फिर से एक बार आ चुका हूँ, कुछ आप लोगों से बात करना है। क्योंकि देखिए, जो बहुत सारे जो ANM सिस्टर हैं उसमें ही जैसे जो क्वालिफाई है ना आठ हजार सात सौ इक्यानवे, उन लोगों में कुछ लोग अगर दस परसेंट को छोड़ दिया जाए तो नब्बे परसेंट वो सब कोई एक दूसरे को शो अप करने में लगा है। कोई मतलब उनको अगर उन लोगों के बीच में से अगर कोई प्रमोट कर रहा है, उसके पास क्वालिटी है, कोई अच्छा कर रहा है, तो उसको आगे बढ़ाने का काम करना चाहिए। ये नहीं कि आप उसी का क्या करें, विरोध करने लगे, ये गलत बात है। किसी भी चीज को देखकर विरोध करना, किसी को अगर वो अच्छा करे तो उसको आगे बढ़ने के लिए आपको इंस्पायर करना चाहिए। इसीलिए तो आप लोग केस हार गए, दूसरा कारण नहीं है। और जैसे कि एएनएम संघ जो पहले से कार्यरत है उनकी संख्या लगभग कितनी है, पांच हजार, और पांच हजार में से उन लोगों ने एक को नेतृत्व करने के लिए चुना है और वो नेतृत्व कर रही हैं लोग। और एक और चीज, और BTSC ANM के नाम पर देखिए बहुत बड़ा क्या हो रहा है, एक मतलब लूट कांड भी हो रहा है, जिसको बोल सकते हैं कि स्कैम भी बोल सकते हैं। क्योंकि समझ लीजिए आपकी, आप लोग जाइए अंदर बैठिए, क्योंकि समझ लीजिए कि अगर एक छोटे से एग्जाम्पल एग्जाम्पल के तौर पे हम समझा रहे हैं आप लोगों को, समझिएगा बातों को, कि अगर हम हमारा कोई संघ है, ठीक, और उस संघ के हम क्या है, नेतृत्व करता है, और उसमें क्या है कि सबने फंडिंग किया, ठीक, किसी ने एक हजार, सपोज कीजिए कि मिनिमम एक हजार से लेकर दस हजार के बीच में फंडिंग किया, पांच हजार लोगों की संख्या लगभग अप्रॉक्स में आप काउंट कीजिए, जहां खर्च हो रहे हैं पांच लाख, जहां खर्च हो रहे हैं पांच लाख, वहां कितने डिमांड किए गए हैं, लगभग तीस लाख प्लस डिमांड मतलब किए गए हैं, और वो कलेक्ट भी हुआ है। तो एक तरह से ये स्कैम भी है। इन सब चीजों से भी बचना है कि आप लोगों के नाम, नाम के आगे, नाम पर बहुत सारे लोग कुछ अजीब गरीब कांड कर रहे हैं, जो फाइनेंशियल रूप से जितना लग रहा है उतना नहीं है, क्योंकि आप भी मानते हैं इस चीज को, क्या सर?
कि जब हाई कोर्ट में अगर कोई जज फैसला सुनाता है, ऐसे ही मतलब जल्दीबाजी में उसने फैसला सुना सुना दिया सिंगल बेंच का, सिंगल बेंच का वो जज, और उसमें आप मतलब किसी विधि विधिवत प्रक्रिया कानून को उतना ऐसे मतलब आपको लगता है कि वो सही ढंग से उन्होंने सुनवाई नहीं की, हम संतुष्ट नहीं हैं और संतुष्ट हैं, तो हम फिर से क्या करेंगे, अपील दर्ज करेंगे, एलपीए करेंगे, एलपीए का मांग करेंगे, लेटर पेटेंट अपील, ठीक, इसको बोलते हैं, समझ गए। कोई सिंगल बेंच का जज जब वो सुनवाई करता है किसी फैसले पर और आप उसे संतुष्ट नहीं हैं, तो इसमें प्रावधान होता है कि आप हाई कोर्ट के सेम हाई कोर्ट में फिर सुनवाई करेंगे, अपील दर्ज करेंगे, या सुप्रीम कोर्ट में जाने से पहले एक बार आपको याचिका फिर से वहाँ नोटिस जारी करना पड़ता है हाई कोर्ट में। आप हालांकि सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का जो रूल होता है वो काफ़ी अलग होता है और हाई कोर्ट का अलग होता है। हाई कोर्ट में जो दिनों की संख्या होती है कुछ और है और सुप्रीम कोर्ट में दिनों की संख्या जो समय लगता है वो अलग है। अब आइए मुद्दे पर बात करते हैं। देखिए, चूँकि एलपीए ये बनाया गया था आपका अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक। जैसे कि आपको मालूम है कि आईपीसी भी, आईपीसी की जो धारा है इंडियन पेनल कोड, ये भी 1860 में बनाया गया था, ये 1865 में। इसका प्रयोग देखिए आपको मालूम है कि अभी पाँच मार्च को जो नोटिस भेजा गया था हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट में पाँच मार्च को नोटिस भेजा गया था, वो रजिस्टर हुआ है सात मार्च के डेट में, ठीक। और इसमें सात मार्च के डेट में रजिस्टर हुआ है और इसमें कहना है कि जो सिंगल बेंच के जज साहब थे जिन्होंने फैसला सुनाया है, ये बीटीएससी ने मांग किया है। किसने? बीटीएससी ने मांग किया है डबल बेंच का। समझिए बात को अच्छा से समझिएगा, डबल बेंच का। चूंकि एक देखिए, अगर जो लोग समझदार होंगे और मेरी बातों का समझने का प्रयास भी कीजिएगा, बीटीएससी यहाँ पर अपना देह छुड़वाने का प्रयास कर रहा है। समझिएगा क्यों हम बता रहे हैं। चूंकि बीटीएससी के तरफ से जो नोटिस निकाला गया था उसने ही बोला था कि हम सीबीटी, जैसे बीटीएससी ने बोला आप लोगों ने क्राइटेरिया पूरा कीजिए, पूरा किया, ठीक। इसने बोला आवेदन कीजिए, आप लोगों ने आवेदन किया। इसने बोला कि इतना एज रहेगा, इतना से इतना एज में भरना है, इतना से इतने तारीख में, और आपको एग्जाम भी देना है, ठीक, सौ नंबर का सीबीटी देना है। आप लोगों ने वो भी फुलफिल किया। और ये सारे प्रक्रियाएं किसने दिया था? ये बीटीएससी का ही मांग था, ये बीटीएससी नहीं किया, ठीक। जब बीटीएससी ने दे दिया, ये कायम रहा और ये बोल रहा है कि जो हम बोले हैं सीबीटी का मांग उसी पर होगा। और डबल बेंच के लिए हेल्थ मिनिस्टर जो बिहार सरकार है उसके अगेंस्ट में ये बोला है कि डबल बेंच के लिए हम जो आपने फैसला सुनाया है हम उससे संतुष्ट नहीं हैं, कृपया कर कर मेरा एलपीए दायर कीजिए, ठीक। तो यहाँ पर ये अपील एक्सेप्टेड हो गया है। अब रही बात कि इसमें कितने समय लगते हैं, देखिए हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट में जब जाते हैं, सेम सेम हाई कोर्ट में जो अपील दर्ज होता है उसमें इसको क्लियर करना होता है तीस दिन के अंदर। कितने? तीस दिन के अंदर इसे क्लियर करना होता है दोस्तों, तीस दिन के अंदर। और यहाँ से भी, अगर यहाँ से भी कुछ सुनवाई नहीं होता है, जैसे सुनवाई तो हो गई, अब इतना अपील हो गया तो इसमें डबल बेंच, देखिए ये हो गया सिंगल बेंच का जज, ठीक, और इसमें समझिए हम समझा दे रहे हैं, और इसमें एक से अधिक बेंच, एक से अधिक जज रहेंगे। तो ये अब इन्होंने जो जवाब दिया है सिंगल बेंच के जज ने, तो ये सारे लोग उनका जो पेपर है, डॉक्यूमेंट है, उसको जांच करेंगे और देखेंगे क्या इन्होंने संवैधानिक प्रक्रिया से जांच किया है, क्या इन्होंने संवैधानिक तरीके से भारतीय संविधान के अनुच्छेद, धारा, आईपीसी, सीआरपीसी के तहत इन्होंने सुनवाई किया है या नहीं किया है, इसकी जांच होगी, ठीक है। और यहाँ पर ये रहेंगे सिंगल बेंच के, जो सिंगल बेंच के जज है ये एक तरफ बच, बैठेंगे एक तरफ अकेला सिंगल, और इधर एक से अधिक। डबल बेंच में क्या होता है कि एक से अधिक जज रहते हैं। ये लोग जांच करेंगे और जांच करने के बाद जो निर्णय आएगा, जो <clears throat> जिसके पक्ष में हो, चाहे वो संविदा कर्मी बहन हो चाहे हमारे क्वालिफाई बहन हो, ये दोनों के पक्ष में से किसी में भी जा सकता है। अगर जांच पाया गया, जांच में अगर कुछ सही निकलता है तो मान लीजिए सीबीटी वाले जीतेंगे, अगर नहीं, कोई अगर वैसे ही रहा, हालांकि ये लोग तो काफ़ी ज़्यादा विद्वान रहते हैं और संशोधन करने के मुझे कम ही चांस है, क्योंकि अगर चला गया है तो देखिए जो पढ़, जो फैसला सुनाया होगा वो नियम और संविधान के दायरे में ही रहकर सुनाया होगा। हालांकि कुछ भी हो सकता है, यहाँ पर एक आदमी का जो दिमाग होता है और जब दो या दो से अधिक लोग रहते हैं तो वहाँ पर एक नई चीज़ें उत्पन्न होती है, तो हो सकता है कुछ नया यहाँ पर देखने को मिले, नहीं तो वही होगा जो आ, हाई कोर्ट ने बोला कि इस बहाली को रद्द कर कर फिर से मेधा सूची तैयार किया जाए काउंसलिंग बेसिस पर, तो वही होगा। एलपीए समझ गए, एलपीए का मतलब समझ गए, यानी हम हाई कोर्ट के फैसले से संतुष्ट नहीं है तो हम क्या करते हैं, एलपीए सेम कोर्ट में सेम फाइल दर्ज करते हैं। और यहाँ पर देखिए, यहाँ से कुछ नहीं सुनवाई होगा, यहाँ से भी आप संतुष्ट नहीं होते हैं तो आप कहाँ जाएंगे, आपके लिए भी ऊपर भी सुनवाई होगा, आ, क्या बोलेंगे, सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में रूल अलग होता है। यहाँ पर जो मान लीजिए जो सिंगल बेंच हो गए, ठीक, यहाँ पर सिंगल बेंच और फिर एक से अधिक बेंच जो हैं, तो ये सारे एक तरफ बैठेंगे, सारे एक तरफ, और जो सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे वो एक तरफ, और यहाँ पर फिर फैसला होगा, काफ़ी रोचक हो जाएगा। और इसका जो समय सीमा है इसमें समझ लीजिए कि नब्बे दिन लग जाएगा आपका, कितना, नब्बे दिन, सुप्रीम कोर्ट में नब्बे दिन और हाई कोर्ट में तीस दिन। तो जितने भी हमारे एनएम सिस्टम सिस्टर है, जो सीबीटी क्वालिफाई है या जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर काम कर रही है हज कित बहुत सालों से, तो उनको अब तीस दिनों के अंदर इंतज़ार करना होगा। क्योंकि मुझे लगता है कि अब तीस दिनों के अंदर ये जवाब देना होता है, चाहे ये आचार संहिता लगे चाहे कोई भी लगे, ये एलपीए है तो एलपीए का ये रूल है कि तीस दिन के अंदर आपको सुनवाई करना है, सुनवाई नहीं करेंगे तो यहाँ पर जवाबदेही हो जाता है। फिर आगे सुप्रीम कोर्ट के लिए भी इनको सुप्रीम कोर्ट जांच करता, आपको मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट सभी जो डिस्ट्रिक्ट जज, हाई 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 कोर्ट हो गया, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो गया, तो सबका जांच करता है और तीस दिन के अंदर जवाब देना पड़ जाएगा। तो उम्मीद है, आज कितना तारीख है आप लोगों का, तो इसके मुताबिक यानी आज से जो जितना तारीख है आप तीस दिन गिनना शुरू कर दीजिए। तो हमको लग रहा है कि अप्रैल आठ या नौ अप्रैल तक आपके ये इसके बीच में हो सकता है एक अप्रैल को आ जाए या इसी महीने में आ जाए। तीस दिन के अंदर किसी भी तरह सुनवाई करना होता है, इसमें तो करना होता है, समझ गए। और देखिए क्योंकि हमारे जो अभी सात मार्च को एक बिहार के उप स्वास्थ्य सचिव जो थे, जिसमें जिस दिन महिलाएं गए थी, एनएम सिस्टर क्वालिफाई लोग गए थे बीटीएससी ऑफिस में, जो मैंने वीडियो अपलोड किया है एक, उसमें जो अभी शुरू शुरू में जो बोल रहे हैं वो उप सचिव हैं और उन्हीं से जो कुछ लड़कियां जो एनएम सिस्टर थी वो गई थी और उन्होंने भी बोला, उस वीडियो में भी बोला है कि जो भी एनएम सिस्टर का क्वालिफाई होगा, ये ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा, मेरिट बनेगा, वो रिटन एग्जाम पर बनेगा, उन्होंने उप सचिव ने बोला है। और जो उप मुख्यमंत्री थे, स्वास्थ्य उप मुख्यमंत्री हमारे सम्राट चौधरी, उनका कहना है कि हमें क्वालिटी, बेहतर से बेहतर क्वालिटी नर्सिंग चाहिए, बेहतर से बेहतर क्वालिटी, यानी क्वालिटी भाई ढूंढेंगे आप तो कुछ ना कुछ कराना पड़ेगा, कंपटीशन वगैरह, नो रिटन एग्जाम चाहे जो भी, तभी तो क्वालिटी ढूंढेंगे, ऐसे तो सभी किसी को जांचना बहुत मुश्किल हो जाएगा कौन है। तो यहाँ पर अब देख लीजिए, आप लोगों को अब इंतज़ार करने की ज़रूरत है, तीस दिनों का इंतज़ार कीजिए, तीस दिन के अंदर सुनवाई होता है एलपीए में, तीस दिन, कोई क्या बोल रहा है क्या नहीं, कि, कि कब सुनवाई होगा क्या नहीं, तीस दिन के अंदर ही सुनवाई होगा। चाहे कोई भी जो पढ़े लिखे, जो भारतीय संविधान सीआरपीसी आईपीसी की बुक है, आप प्ले स्टोर से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से भी देख सकते हैं, नहीं तो गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हैं किताब और वहाँ पर देख सकते हैं एलपीए का मतलब क्या होता है, कितने दिन का सुनवाई होता है, कितने दिन में याचिका दर्ज हो जाता है, रिजल्ट आ जाता है, इन सब सारी चीज़ों को क्लियर हो गया। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। फिर हम मिलेंगे नए अपडेट के साथ और एक नए टॉपिक के साथ, बीटीएससी से संबंधित, BTSC ANM instructor, BTSC से जितने संबंधित है हम उसका अपडेट देते रहते हैं इस चैनल से। इसलिए जो भाई बंधु जो भी हैं, आप चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हम ताज़ा अपडेट देंगे। ओके, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय, अपना ख्याल रखें और पढ़ते रहें।